हेलो एवरिवन ऑटोमेटर सीरीज के लेक्चर में टेन में आप सभी का स्वागत है पिछली लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ाता है कि एन एफे को कैसे डिजाइन किया जाता है आज हम लोग उसके कुछ और एक्जांपल देखेंगे एन एफे को करने के तो पहली जब एक ऐसा सेट होगा जिसमें जो स्ट्रिंग होंगी वह हमेसा किस से इंड हो रही होंगीист एन टोन typing जैसे जीरो जीरो सन होगए तो देखें सारी सारी इस्टिंग को को बनाना है और यार्गी is non-deterministic finite automata में हमने आपको बताया था कि उसमें हर एक input के बारे में बात नहीं की जाती है उसमें केवल और केवल जोरी नहीं होता है कि हर एक input के बारे में बात की जाए तो देखे स्टार्टिंग की हम लोगों ने ने स्टार्टिंग स्टेट से एस ठीक लाश्ट में इंपुट कैसा हो चाहिए वाँ स्टा ना चाहिए आंगे कुछ भी हो हमें मत्तब नहीं तो देखें हमें वन दे ओसको अमने कहा पुचा लिया फाइनल इसटेट में होचा दिया तो यह क्या हो गया हमारा यह मरा वन एस् जैसे 101,1101, तो यह क्या होगा, यह भी acceptable होगा, ठेक, तो मतलब कि last के end में, अगर one आ रहा है, तो जितनी भी string होगी, वो सारी की सारी, यह NFM लोगों ने design कर लिया है, वो सारी की सारी क्या होगी, string, इसमें acceptable होगी, दूसरी language की बात करते हैं, दूसरी language में है, उसका हम लोगो को language प्रवाइड की गई है, क्या language है दूसरी का, set of all strings that contains zero, यानि कि set होगा, जिसमें string होगी, वो सारी के सारी क्या content करने होगी, zero content करने होगी, अच्छा इसमें यह नहीं बताया है, कि zero की position क्या है, वो zero कहीं भी हो सकता है, वो zero हो सकता है, starting में हो, वो zero हो सकता है, end में हो, तो इसमें कोई position define एगी कि यह 0 start से starting में होगा या end में होगा या mid पे होगा तो यह बस 0 acceptable होना चाहिए यह यह रहा कि 0 होना चाहिए तो यह पूरा-पूरा acceptable होगा अगर 0 नहीं आ रहा है इस ट्रिंग में तो यह acceptable नहीं होगा तो देखिए starting की हम लोग ने starting state से इसको जैसे ही हमने 0 दे दिया यह कहां पहुच गया final state में पहुच गया जैसे ही हम लोगों ने इसको क्या दे दिया जीरो दे दिया यह कहां पहुच गया 10100100100100100 यह सारी की सारी की स्ट्रिंग इसमें क्या होंगी acceptable होंगी आई यह थर्ड एक्जाम्पल देखते हैं थर्ड एक्जाम्पल में बोला गया है सेट ओफ ओल स्ट्रिंग डैट स्टार्ट विद वन जिरो यानि हम लोगों को ऐसा एक सेट लेना है स्ट्रिंग का जो की स्टार्ट किसे हो रहा हो वन जिरो मला अपकी वाल हमको डिफाइन कर दिया गया है कि स्टार्टिंग स्ट्रिट क्या होना चाहिए वन जिरो होना चाहिए यानि कि जिसमें वन जिरो से स्टार्ट हो रहा होगा वो इस्ट्रिंग क्या होगी acceptable होगी तो देखिए मैंने starting state किस से किया A से start किया 1 दिया next state पे दिया फिर आंके क्या देना चाहिए 0 देना चाहिए और जैसे ही हम लोगों ने 0 दिया वो कहां पहुँच गया final state पहुँच गया starting किस से उनचीद है 1 0 से देखिए 1 0 से मैंने इसको start कर दिया अब इसके बाद final state पह जो भी आए 1 0 के बाद जो भी आए उससे हमको कोई ध्यान नहीं देना तो देखिए मैंने इसी को loop self loop पह दिखा दिया कि 1 0 आए तो 1 आ सके चाहिए 0 आए कुछ भी आए उससे हम लोगों कोई भी मतलब नहीं होगा बस हमारा main name था कि starting state किस से होनी चाहिए 1 0 से होनी चाहिए जो की आगया और जो की final state पर पहुच गया है language number 4 की बात करते है set of all strings that contains 0 1 यानि कि अब हम लोगों को एक ऐसे set of strings लेनी है जिसमें क्या होगा 0 1 होगा 0 1 होगा यानि कि आप इसमें यह नहीं define किया गया है कि वह 0 1 कहां पर होगा यहां पर पोजीशन डिफाइन नहीं की गई ए कि 0 1 की position क्या होगी तो वह हम लोगों को string लेनी है तो हम लोगों ने starting state ले लिया अब पोजीशन तो दिखाई नहीं गई कि जीरो उनकी पोजीशन का होने चाहिए तो जीरो दिया तो वो कहां चला गया बी में चला गया और जैसे ही वन दिया वो कहां आ गया जीरो 1 उस string में आरा है कि नहीं आरा है अगर आरा है ते यह एक्या नहीं पर टेंबल नहीं है तो देखिए जीरो दिया और वन दिया जैसे जीरो दिया और नेक्स स्टेट पर मैंने क्या दे दिया और बन दें तो फाइनल हला फान फिंज कुछ Psalm आहिए अब एक और एक्जाम्पल देखते हैं अभी और क्लियर होगा लेंग्विज 5 देखिए हमको प्रोवाइड की गई है सेट आफ ओल इस्टिंग्स दैट इंड्स विद वन वन हमको ऐसा सेट है इस्टिंग की जो की इंड किस्से हो रहा है वनवस अमीड माला रहे इसमें देखिए पोजिशन कर देंगे कि इंड किस्से होना चाहिए होना चाहिए वनवन से होना चाहिए तो सुरवात में कुछ भी हो बस इंड आखरी का ध्यां देना तो देखिए मैंने जैसे वन पर आया ने इस टेड़िया और यहाँ हमको मिल गय और इसमें क्या हो चाहें जो भी हो जाए शुरुवात में जो भी हो उससे कोई भी मैटन नहीं करेगा तो देखिए हमारी लास्ट में क्या आना चाहिए वन वन आ चाहिए तो यहां से हम लोग देखे कुछ एक्जांपल्स एंफ्य कि खेंऑ के के कैसे एंफ्य को डिजाइन किया जाता है ऐा बीटार ईफोल को को ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आप लोग मैं अगर यह उपल पसंद किया था प्लीच इसको शियर कीजे सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए अपको इस द इतना भी मैंने आपको अभी बताये इसमें से आप कुछ नोट मत कीजेगा क्योंकि आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी आप वहां से मेरे नोट्स डाउन्डोड कर सकते हैं थैंक यू